दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपने रिसेंटली न्यूज़ सुना होगा कि यूएस के द्वारा वीज़ा के अंदर कुछ रूल चेंजेस किए गए हैं, जिसकी वजह से इसका डायरेक्ट इंपैक्ट आपको भारत के जो स्टूडेंट्स यूएस के अंदर पढ़ने जाते हैं उनके ऊपर आते हुए दिख सकता है। मतलब कि भारत के जो स्टूडेंट्स हैं जो यूएस गए हैं, हो सकता है वापस उनको भारत आना पड़े, और जो इंडिया के अंदर स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं और जो सोच रहे थे कि यूएस जाने के लिए, हो सकता है कि अब उनको जाने का मौका नहीं मिलेगा। तो ये पूरा रूल क्या है बेसिकली, क्यों यूएस ने ये रूल चेंजेस किया और कौन से स्टूडेंट्स के ऊपर अप्लाई होता है, क्या ये सभी के लिए अप्लाई होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है स्टडी आईक्यू लाया आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम दोस्तों ये पूरा इशू समझते हैं हुआ क्या है। यूएस के अंदर एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है इमिग्रेशन एंड कस्टम्स एनफोर्समेंट। ये जो आईसीई है, इन्होंने यहाँ पर फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए जो रूल्स हैं उसमें कुछ बदलाव किए हैं। अब यूएस के लिए फॉरेन स्टूडेंट्स कौन से होंगे? ऑब्वियस सी बात है, जो चाइना हो गया, भारत हो गया, जापान हो गया, इन सब जगहों से जब लोग जो स्टूडेंट्स हैं जो यूएस पढ़ने जाते हैं तो वो आपके फॉरेन स्टूडेंट्स हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये जो रूल चेंज किया गया है, हो सकता है इन स्टूडेंट्स को वापस से अपने देश जाना पड़ जाए। अब ये कौन से स्टूडेंट्स होंगे, क्या ये सभी के लिए अप्लाई होगा? जी नहीं, मैं आपको बता दूं कि ये उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए अप्लाई होगा जिन्होंने ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में अपना एडमिशन लिया है, ऐसे प्रोग्राम में अपना एनरोलमेंट लिया है जो कि सिंपली ऑनलाइन है, मतलब कि सिर्फ ऑनलाइन है, वो एंटायरली ऑनलाइन है, राइट। अगर वो ऑफलाइन क्लासेस हैं, अगर वो डायरेक्टली स्कूल जाते हैं और पढ़ते हैं तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो यूएस के अंदर आराम से रह सकते हैं, पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप यूएस के अंदर हो और सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हो तो आपको दिक्कत आ जाएगी, आपको वापस से घर आना पड़ सकता है। अब यहाँ पर एक और चीज़ देखी गई है कि जो लोग ऑफलाइन क्लासेस भी अटेंड करते हैं वहाँ पर उनके पास ऑप्शन होता है कुछ क्लासेस को ऑनलाइन अटेंड कर लेने का, ठीक है। इस तरह के फीचर्स आपको यूएस के स्कूल्स में मिलेंगे। तो यहाँ पर भी एक कंडीशन लगा दी गई है कि अगर आप ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करते हो तो वहाँ पर भी आप ऑनलाइन क्लास मैक्सिमम एक क्लास ऑनलाइन ले सकते हो, बाकी आपको सारे क्लासेस ऑफलाइन लेने पड़ेंगे। और यहाँ पर अगर आप वन क्लास भी लेते हो तो वो तीन आवर्स से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, थ्री क्रेडिट आवर्स से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ऐसा नियम लाया गया है अब यूएस के द्वारा। तो ऑब्वियस सी बात है, अब आपके मन में विचार आ रहा होगा कि जिन्होंने ऑनलाइन सिर्फ के लिए अप्लाई किया है, उन सारे स्कूल्स में अप्लाई किया है, उनका क्या होगा? तो यहाँ पर उनके पास एक ऑप्शन बचता है, या तो वो अपना यूएस के अंदर स्कूल्स चेंज कर लें, यूनिवर्सिटी चेंज कर लें और एक ऐसे कोर्स में ज्वाइन कर लें जहाँ पर ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा है। और एक और चीज़ है, आपने देखा होगा कि इस समय पेंडेमिक के बीच में कई सारे स्टूडेंट्स वापस आ गए थे, वापस भारत आ गए थे, तो वो भी अब नहीं जा सकते हैं जिनका सिर्फ ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस है। मतलब वो सारे स्टूडेंट जिन्होंने ऑनलाइन क्लासेस में एनरोल कर रखा है वो भी अब यूएस में अलाउड नहीं होंगे जो पेंडेमिक के समय वापस भारत आए थे। और सेम यही चीज़ अप्लाई होती है नए स्टूडेंट्स के लिए, जो लोग सोच रहे थे कि नए सेमेस्टर से हम यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, उनके लिए भी अप्लाई होता है। अब आपके मन में सवाल एक आ सकता है कि क्या किसी को एग्जाम्पशंस दिया गया है इसके अंदर? जी हाँ, यहाँ पर एग्जाम्पशंस ये है कि अगर आपने ऐसे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एनरोल कराया है जहां पर हाइब्रिड ब्लेंड की फैसिलिटीज़ है। हाइब्रिड का बेसिक मतलब होता है कि वो सारी यूनिवर्सिटीज़ जो कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों क्लासेज यहां पर प्रोवाइड करते हैं, मतलब कि कुछ क्लासेज आपको ऑफलाइन जाना पड़ेगा और कुछ क्लासेज यहाँ पर ऑनलाइन जाना पड़ेगा। तो ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में एक्सेप्शन दिया गया है कि वो स्टूडेंट्स वहाँ पर रह सकते हैं। लेकिन बस इस केस में क्या करना होगा, वो जो यूनिवर्सिटी है उनको एक रिटर्न में लिख कर देना होगा यूएस के सरकार को कि जो स्टूडेंट्स उनके यहाँ पढ़ रहे हैं वो पूरी तरह से ऑनलाइन नहीं पढ़ रहे हैं, वो कुछ क्लास ऑफलाइन अटेंड कर रहे हैं और कुछ क्लास ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ आपको याद रखना है कि ये जो एग्जाम्पशंस दिया गया है यहाँ पर वो एग्जाम्पशंस सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम एकेडमिक कोर्सेज के लिए दिया गया है। आपको पता होगा कि भारत से कई सारे स्टूडेंट्स वोकेशनल कोर्स करने के लिए भी जाते हैं, लैंग्वेज कोर्स करने के लिए भी जाते हैं। तो यहाँ पर कई बार होता है कि कई स्टूडेंट्स एफ वन वीज़ा लेते हैं, कुछ स्टूडेंट्स एम वन वीज़ा लेते हैं। तो अगर आप एम वन वीज़ा ले रहे हो तो आप वोकेशनल कोर्सेज के लिए जा रहे हो, और एफ वन वीज़ा के थ्रू यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज की भी यहाँ पर ट्रेनिंग ली जाती है यूएस के अंदर। तो इन सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पर एग्जाम्पशंस नहीं मिलेगा, ध्यान रखना। ये जो हमने एग्जाम्पशंस की बात की ये सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम एकेडमिक कोर्सेज के लिए ही मिलेगा। आपके एग्जाम में यहाँ पर एफ वन वीज़ा के बारे में भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखना ये वीज़ा वो होता है, आप देख सकते हो, it allows you to enter the US as a full time students, ठीक है। और एफ वन वीज़ा के थ्रू आप कैंपस के अंदर ट्वेंटी आवर्स पर वीक यहाँ पर काम भी कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट जा रहे हैं अगर उनको कुछ साथ में कमाना भी है तो यहाँ पर पार्ट टाइम वो कुछ कमा भी सकते हैं इस वीज़ा के थ्रू। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं यूएस के अंदर, क्या उनको अपने कोर्स को बीच में ही रोकना पड़ेगा? मतलब कि जो उन्होंने कोर्स अपना स्टार्ट किया था यूएस के अंदर, क्या वो अब खत्म हो जाएगा? जी नहीं। यहाँ पर यूएस का बेसिक कहना है कि आप जो है वापस अपने देश चले जाइए, और क्योंकि आप पूरी तरह से ऑनलाइन पढ़ते हैं तो आप अपने देश से भी यहाँ पर ऑनलाइन उसकी पढ़ाई कर सकते हैं, आपको यूएस में रुकने की आवश्यकता नहीं है। तो इस पर्टिकुलर रूल के हिसाब से आपके जो कोर्स हैं उसको छोड़ने की जरूरत नहीं है, वो वापस से आप अपने देश आकर उसको स्टार्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि अगर कोई स्टूडेंट्स है जो कि फेल, मतलब कि यहाँ पर मना कर देता है वापस से अपने देश जाने के लिए, सपोज भारत का कोई स्टूडेंट्स है यूएस में रह रहा है और वो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा है और यहाँ पर अगर वो गलत तरीके से यूएस में फिर भी रुका हुआ है, वो वापस नहीं आ रहा है, तो हो सकता है उसको यूएस के द्वारा डिपोर्ट कर दिया जाए वापस अपने देश में और साथ में उसके ऊपर फ्यूचर में बैन भी लगाया जा सकता है यूएस एंट्री के लिए। तो ध्यान रखना इस पर्टिकुलर चीज के बारे में। अब एक सवाल आता है एक सबसे बड़ा कि यूएस आखिरकार कर क्यों रहा है ऐसा। अब देखिएगा ये कोई नई चीज नहीं है। यहां पर मैं बता दूं कि जितने भी ज्यादातर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होते हैं जो यूएस के अंदर पढ़ाई करने आते हैं, उनको यहाँ पर कॉन्टैक्ट क्लासेस ही लेना पड़ता है, मतलब कि जो ऑफलाइन क्लासेस होते हैं उसको ज्वाइन करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि वो लोग ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन क्या हुआ था कि कोविड नाइनटीन पैंडमिक की वजह से यहाँ पर यूएस सरकार ने कुछ समय के लिए टेम्पररी एग्जम्पशंस दे दिया था ताकि वो जो स्टूडेंट्स हैं, फॉरेन स्टूडेंट्स हैं, वो ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। लेकिन ये जो एग्जम्पशंस था ये सिर्फ स्प्रिंग सेमेस्टर के लिए और समर सेमेस्टर्स के लिए था। अब जो नया सेमेस्टर स्टार्ट होने वाला है, यहाँ पर यूएस गवर्नमेंट का कहना है कि हम यहाँ पर ये एग्जम्पशंस को आगे नहीं बढ़ा सकते और इसीलिए कई लोगों का मानना है कि यहाँ पर यूएस के द्वारा प्रेशर टैक्टिक अपनाया जा रहा है ताकि जो यूनिवर्सिटीज हैं वो वापस से रीओपन हो सकें। क्योंकि ध्यान रखिएगा, जिस तरह से आप देखे होंगे हमारे देश में अभी भी स्कूल्स और कॉलेजेस काफ़ी समय से बंद हैं, वो ओपन नहीं हो रहे हैं। और मुझे भी ऐसा लगता है कि कोविड नाइन्टीन के एकदम सबसे लास्ट स्टेज में स्कूल्स और कॉलेजेस को ओपन किया जाएगा। वैसे ही यूएस के अंदर भी यहाँ पर स्कूल्स कॉलेजेस अभी ओपन नहीं हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यूएस एक तरह से टैक्टिक अपना रहा है, प्रेशर टैक्टिक्स, कि वापस से यूनिवर्सिटीज अपने आप को रीओपन करें ताकि वापस से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो धीरे धीरे स्टार्ट हो सके। और इसी को देखते हुए आप देख सकते हो डोनाल्ड ट्रंप का ये ट्वीट भी आया था, schools must open in the fall. Fall मतलब कि जो अगला आने वाला सेमेस्टर है वहां पर अपने आप को उनको ओपन करना चाहिए ना। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि इससे भारतीय स्टूडेंट्स कितना प्रभावित होंगे। ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ वहां पर इंडियन स्टूडेंट्स ही हैं, बाहर के भी देश के स्टूडेंट्स होंगे। तो मैं बता दूं कि जो Indian Students हैं वो फॉर्म करते हैं करीब second largest chunk of foreign students, मतलब कि जितने भी फॉरेन स्टूडेंट्स हैं सबसे ज़्यादा संख्या आपको चाइनीज स्टूडेंट्स की मिलेगी। उसके बाद सेकेंड नंबर पर है अ, इंडिया, और इंडिया की संख्या करीब 18% है, अ, स्टूडेंट्स के मामले में, फॉरेन स्टूडेंट्स के मामले में। और यहाँ पर आप इसका ग्राफ भी देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स की संख्या चाइना से है, सेकेंड नंबर पर इंडिया है और थर्ड नंबर पर आपका साउथ कोरिया। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप इसमें नोटिस करिएगा कि पिछले दो सालों में, दैट इज 2017-18 में अगर आप देखिए कितने नए स्टूडेंट्स ज्वाइन किए हैं, तो आप देख सकते हो कि चाइना की इसमें कमी आई है और साउथ कोरिया की भी इसमें कमी आई है, लेकिन Indian Students ने ज़्यादा ज्वाइन किया है पिछले दो सालों में, दैट इज 2017-18 में यहाँ पर 1.7% की बढ़ोतरी आई है। तो कहीं ना कहीं आप डायरेक्टली देख सकते हो कि Indian Students के ऊपर ये काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट करने वाला है ना। यहाँ पर अब जो यूएस के अंदर यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने बेसिकली यहाँ पर किस तरह से रिएक्ट किया। तो जैसे कि आपने सुना होगा हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के बारे में, उन्होंने इमीडिएटली अपने आप को यहाँ पर चेंज करने की कोशिश की और अपने जो कोर्सेज हैं उसको हाइब्रिड क्लासेस में कन्वर्ट करने की कोशिश की थी। मैंने आपको क्या बताया था कि यहाँ पर जो हाइब्रिड क्लासेस हैं वो एग्जेम्प्ट रहेंगे, मतलब कि कुछ क्लासेस वो ऑफलाइन कर सकते हैं और कुछ क्लासेस ऑनलाइन कर सकते हैं। तो उन्होंने कुछ इस तरह के नए कोर्सेज स्टार्ट किए हैं ताकि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने आप को इस पर्टिकुलर कोर्स में ऑनलाइन जो है रजिस्टर करा सकें और प्लस साथ में बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी कोई ना कोई रास्ता खोज रही हैं और ऐसा भी माना जा रहा है कि ये लोग कोर्ट भी जा सकते हैं और कोर्ट के अंदर ये अपील कर सकते हैं। और ऐसा माना जा रहा है कि जो यूएस सरकार का ये फैसला है अचानक से, इसको कहीं ना कहीं कोर्ट के द्वारा स्टे लगा दिया जाएगा। ठीक है, तो लेट्स सी कि इसमें आगे क्या मूवमेंट होती है। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि यहां पर तो आज हमने इस वीडियो में बात की स्टूडेंट्स वीजा की, लेकिन इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था रिगार्डिंग वर्क वीजा, जहां पर आपने अक्सर सुना होगा एच वन बी वीजा के बारे में। तो एल वन वीजा हो गया, एच टू बी हो गया, जे वन, एल वन, इस तरह के जितने वीजाज हैं ये इसके लिए भी एक बार टेम्पररी सस्पेंड किया जा चुका है 2020 के लिए, मतलब कि और वीजा इशू नहीं किए जाएंगे। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया था, आप चाहें तो ये वाला वीडियो देख लीजिएगा। तो आई होप दोस्तों ये जो वीडियो था regarding new US visa rule and how it will impact Indian students, यहाँ पर आपको कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप स्टडी आई क्यू ऐप पर जा सकते हो। यहाँ पर किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में प्ले कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.